Welcome guys, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Amazing Engineer के अंदर। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था shuttering एरिया के बारे में, फिर मैंने आपको बताया था quantity of shuttering. Now shuttering के सपोर्ट के लिए आपको Battens की, यानी आपको चाबी की या फिर आपको भट्टे की ज़रूरत पड़ती है जो उसके नीचे लगाया जाता है सपोर्ट देने के लिए, एंड उसके नीचे प्रोप्स लगते हैं जिसे हम जैक कहते हैं। तो Battens को कैलकुलेट करने का जो आपका थंब रूल है वो ये है, जो आपने shuttering quantity निकाली थी एम स्क्वायर के अंदर ही, मान लीजिए टेन एम स्क्वायर आपकी क्वांटिटी आई, तो उसको आपको कैलकुलेट कैसे करना है कि आपका एक प्लाई जो आपकी वाटरप्रूफ प्लाई आती है वो कितने एरिया की है, उसकी मीटर बाय मीटर कैलकुलेट करके। तो एग्जाम्पल लीजिए आपकी fifty numbers of ply use होंगी आपके टेन एम स्क्वायर एरिया के अंदर, तो फिफ्टी प्लाई आपको चाहिए, तो फिफ्टी प्लाई को आप मल्टीप्लाई कर देंगे नाइनटीन पॉइंट एट टू से। नाइनटीन पॉइंट एट टू से मल्टीप्लाई करते ही आपको Battens की वैल्यू मिल जाएगी कि इतने नंबर ऑफ, यानी नोज़, इतने नोज़ ऑफ Battens आपको रिक्वायर्ड हैं। एंड जो लेंथ होती है अप्रोक्स और स्टैंडर्ड इतनी आती है, पर आप एक्चुअली बनवा सकते हैं इनको आपके काम के अकॉर्डिंगली। तो अप्रोक्स अप्रोक्स ये आपको मिल जाएगी कम से कम सिक्स फीट की, और मैं कह सकता हूँ आपको ये मिल जाएगी आपकी अप्रोक्स चौबीस सौ एम एम की आपको मिल जाएगी। ये एट फीट के अप्रोक्स जाएगा, चौबीस सौ एम एम की आपको मिल जाएगी। तो वीडियो कैसी लगी आपको पता ही है, कमेंट बॉक्स में बताना है, लाइक करना है, शेयर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ताकि आपके लिए मैं थंब रूल की वीडियोस ऐसे ही आगे लाता रहूँ।